हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में आज की इस विडियो में बिज्ञान के काफी महत्पुन असी अब्जेक्टी प्रशन हम आपको बताएंगे यह जो असी अब्जेक्टी प्रशन है यह आपके फाइनल बोड परिक्षा के लिए काफी महत्पुन है तो एक भी प्रशन आप लोग इसकी मत किजिएगा विडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अंतक देखिएगा तो आईए सुरू करते हैं पहले नमबर प्रशन स तो पहला नमबर प्रशन है कि कुटपाद किस में पाया जाता है यहाँ पे आपको बताना है कि कुटपाद किस में पाया जाता है तो कुटपाद अमीबा में पाया जाता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला ओप्सन बिलकुल ही सही हो जाएगा यह देखते ह अगला प्रश्ण दो नम्बर प्रश्ण है कि महाध्हमनीयम उनकी मुख्य सखाओं मेरक्त प्रवा की दबाओ को क्या कहते हैं यहाँ पे आपको बताना है कि बेकिंग पाउडर क्या है तो जो बेकिंग पाउडर होता है यह मिसरण होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला ओप्सन बिलकुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन चार नमबर प्रशन की वैसा किरणपुन जो भिन भिन दिशाओं से आकर एक बिन्दू पर मिलता है तो उसे क्या कहते हैं यहाँ पे आपको बताना है कि वैसा किरणपुन जो भिन भिन दिशाओं से आकर एक बिन्दू पर मिलता है तो उसे क्या कहते हैं तो उसे अभिसारी किरणपुन कहते हैं इसे आपको याद रख यहाँ पर C वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रश्ण पांच नमबर प्रश्ण है कि इन में से कौन जठा रस में मौजूद नहीं होता है इसमें से आपको बताना है कि कौन जठा रस में मौजूद नहीं होता है तो पीत नहीं होता है इसे आपको याद रखना है काफी महतपुड प्रश्ण है यहाँ पे D वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 6 नंबर 6 नंबर प्रश्ण है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ बिना जुआला का जलता है इसमें से आपको बताना है कि कौन सा पदार्थ है जो बिना जुआला का जलता है तो कोईला जलता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 7 नंबर 7 नंबर प्रश्ण है कि 2 चुम्बक को स्वतनत रूप से लटकाने पर किस दिसा में रूपता है तो उत्तर और दक्षिण की दिसा में रूपता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे ये वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं, अगला प्रश्ण आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्ण है कि चलने न लिकाएं कहां पाई जाती हैं, यहाँ पे आपको बताना है तो यह फलो एम में पाई जाती हैं, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे C वाला आप्सन मिलकुल ही सही हो जाएगा, आ दो नमबर प्रशन है कि फेरस सल्फेट क्रिश्टल का रंग होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि फेरस सल्फेट क्रिश्टल का रंग होता है, तो कैसा होता है, तो हरा होता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे बीवाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा, यह द अंडली में नहीं होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला option बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने 11 नमबर प्रशने की फाइबरो नोजीन रहित प्लाजमा को कहते हैं यहाँ पे आपको बताना है की फाइबरो नोजीन रहित प्लाजम को कहते हैं तो सीरम कहते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला option बिलकुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने 12 नमबर प्रशने की जल में घुलन सिल भस्म को क्या कहते हैं यहाँ पे आपको बताना है की जल में घुलन सिल भस्म को क्या कहते हैं तो छार कहते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला option बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण तेरा नंबर तेरा नंबर प्रश्ण है कि किस अमल के जमाओ के कारण मानस्पेसियों में थकावट या दर्द का अनुभव होता है काफी महत्पुड प्रश्ण है यह आपके बोड़ परिक्षा के लिए यहाँ पे आपको बताना है कि किस अमल के जमाओ के कारण मानस्पेसियों में थकावट या दर्द का अनुभव होता है तो लेक्टी कमल के कारण से होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे यह वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 14 नंबर 14 नंबर प्रश्ण है कि इन में से उपभोगता कौन है इसमें से आपको बताना है कि उपभोगता कौन है तो आम घास कौवक यह सभी उत्पादक होते हैं लेकिन जो नहीरण होता है यह क्या होता है उपभोगता होता है यहाँ पे यह वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 15 नंबर 15 नंबर प्रश्ण है कि सोडियम सलफेट का जलिया विल रखना है यहाँ पे यह वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 16 नंबर 16 नंबर प्रश्ण है कि गरिफाइड होता है यहाँ पे आपको बताना है कि जो गरिफाइड होता है यह कैसा होता है तो यह विधूत का सुचालक होता है इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे A वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्रश्ण 17 नंबर, 17 नंबर प्रश्ण है कि मनुस्यों का परमुकुत्सरजी अंग कौन सा है, इसमें से आपको बताना है, कि मनुस्यों का परमुकुत्सरजी अंग कौन सा है, तो वरिक जिसे हम किर्णी भी बोलते हैं, यहाँ पे C वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यह देखते हैं, अगला प्रश्ण 18 नंबर, 18 नंबर प्रश्ण है कि पोटेसियम की परमाडु संख्या क्या होता है, यहाँ पे आपको बताना है, कि पोटेसियम का इस विडियो में काफी महत्पुन, 80 अब्जेक्टी प्रश्ण हम आपको बताने वाले हैं, तो विडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अंतक जरूर देखियेगा, यह देखते हैं, अगला प्रश्ण 19 नंबर, 19 नंबर प्रश्ण है कि सुधजल कैसा होता है, वन संपदा का एक उधारण है, यहाँ पे आपको बताना है, कि वन संपदा का एक उधारण है, तो लकडी है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे सी वाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं, अगला प्रश्ण 21 नंबर, 21 प्रश्ण है कि सोडियम की संपदा क्या है, यहाँ पे आपको बताना है, कि सोडियम की संपदा कितनी होती है, तो जो सोडियम होता है, इसका परमाडो संख्या 11 होता है, तो इसका संपदा कितना होगा, तो अंतिम कक्छा में जितने इलेक्ट्रोन होते हैं, वही संपदा होता है, तो अंतिम कक्छा मे 22 नमबर प्रश्ण है कि निसेचन के बाद यूम्जन विभाजित होकर बनता है काफी महत्पुड प्रश्ण है यहाँ पे आपको बताना है कि निसेचन के बाद यूम्जन विभाजित होकर बनता है तो क्या बनता है तो भुरून बनता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 23 नंबर 23 नंबर प्रश्ण की निम्न में से कौन अजय निम्न करणिय कचड़ा है इसमें से आपको बताना है कि कौन अजय निम्न करणिय कचड़ा है यानि जो सड़ता गलता नहीं है तो थर्मो कॉल है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 24 नंबर 24 नंबर प्रश्ण की धातू को जोड़ने में परियुक्त गैस यहाँ पे आपको बताना है कि धातू को जोड़ने में किस गैस का उप्यूग क प्रश्ण की जिसमें धातू और अधातू दोनों की गुण पाये जाते हैं तो उसे क्या कहते हैं यहाँ पे C वाला औप्षन बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 26 नंबर 26 नंबर प्रश्ण की अधिक्तम उर्जा की सस्तर पर रहती हैं यहाँ पर आपको बताना है कि अधिक्तम उर्जा की सस्तर पर रहती है तो उत्पादक की अस्तर पर रहती है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर एवाला option बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 27 नंबर 27 नंबर प्रश्ण कि निम्न में से कौन है तो जो एस भी होता है यानि जो एंटी मनी होता है यह उपधातु होता है तो यहाँ पर डी वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 28 नंबर 28 नंबर प्रश्ण कि प्रित्वी की परत में बिदमान धातु युक्त ठोस पदार्थ को क्या कहत हैं तो खनीज कहते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पर ए वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 29 नंबर 29 नंबर प्रश्ण कि प्रोण कोस अवस्थित रहता है यहाँ पर आपको बताना है कि जो प्रोण कोस होता है यह किस में अवस् इतरहता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण तीस नंबर प्रश्ण है कि निम्न में से कौन संक्रमड ततो है इसमें से आपको बताना है कि कौन एक संक्रमड ततो है तो जो iron होता है लोहा होता यह सं अगला प्रश्ण 31 नंबर प्रश्ण है कि एक HP कितने के बराबर होता है यहाँ पे आपको बताना है कि एक HP कितने के बराबर होता है तो 746 वाट के बराबर होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला option बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश कि रक्त लाल किस कारण से दिखाई देता है यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त लाल किस कारण से दिखाई देता है तो यह हेमोगलोबिन के कारण से दिखाई देता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे बीवाला ओप्सन बिल्कुल ही सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रश्ण 33 नमबर प्रश्ण है कि विलासक सीशा यानि मैगनिफाइंग गलास निम्न में से कौन सा है तो यहाँ पर देखें विलासक सीशा जिसे हम मैगनिफाइंग गलास भी बोलते हैं यह कौन होता है तो यह उत्तल लैंस होता है इसे आपको याद रखना है प्रश्ण चौतिस नंबर, प्रश्ण है कि सधारण नमक का रसाइनिक नाम क्या होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि सधारण नमक का रसाइनिक नाम क्या होता है, तो सोडियम कुलॉराइड होता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे B वाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 35 नमबर 35 नमबर प्रशन कि स्वसन के दोरान कौन सी गैस निकलती है यहाँ पर आपको बताना है कि स्वसन के दोरान कौन सी गैस निकलती है तो कारबन डायोकसाइड गैस निकलती है और स्वसन में किस गैस का तो आक्सिजन का उप्यूग करते हैं तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 36 नंबर प्रश्ण कि तरंग देर्थ को किस में मापते हैं यहाँ पे आपको बताना है कि तरंग देर्थ को किस में मापते हैं तो तरंग देर्थ को एंग आप मारजक से बनाय जाते हैं तो सर्फ एकसल भी बनता है सेम्पू भी बनता है इजी सरब भी बनता है यानि इनमे से सभी बनता है तो यहाँ पे D वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशना 38 नंबर 38 नमबर प्रशन है कि आवरिती का एसाई मातरक क्या होता है यहाँ पे आपको बताना है कि आवरिती का एसाई मातरक क्या होता है तो आवरिती का एसाई मातरक हर्ज होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा आए देखते हैं अगल प्रश्ण 49 नंबर 49 नंबर प्रश्ण है कि जठरस का पीएच मान कितना होता है यहाँ पे आपको बताना है कि जठरस का पीएच मान कितना होता है तो जठरस का पीएच मान 1.2 होता है यहाँ पे यह वाला ओप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश संजल में घुले ऑक्सिजन से होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर एवाला ओप्षन बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण एक तालीस नंबर प्रश्ण की इंद्र धनुस में कितना रंग दिखाई देता है यहाँ पर आपको बताना है कि इंद्र धनुस में कितना रंग दिखाई देता है तो इंद्र धनुस में 7 रंग दिखाई देता हैं यहाँ पर बीवाला ओप्षन बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 42 नंबर 42 नमबर प्रशने की तंत्रीका कोशी का क्या कहलाती है यहाँ पे आपको बताना है की तंत्रीका कोशी का क्या कहलाती है तो नियूरोन कहलाती है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 43 नंबर, 43 नंबर प्रश्ण की उदासिनी करण किरिया में क्या बनता है, यहाँ पे आपको बताना है कि उदासिनी करण की किरिया में क्या बनता है, तो लवण एओम जल बनता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे डी वाला ओप् में घुल कर देते हैं, तो H प्लस आयन देते हैं, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे ए वाला ओप्शन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्रश्ण पैंतालिस नंबर, पैंतालिस नंबर प्रश्ण है कि जंग लगने पर लोहा का भार, यहाँ प 46 नंबर प्रश्ण है कि गोलिय दरपन की वकरता त्रीजय 40 cm हो तो उसकी फोकस दूरी ग्याद करें, यहाँ पे गोलिय दरपन की वकरता त्रीजय 40 cm दिया है, तो इसकी फोकस दूरी ग्याद करना है, तो जो फोकस दूरी होता है, यह वकरता त्रीजय की आधी होती है, तो प्रशने 47 नंबर 47 नंबर प्रशने की कार की बैटरी में कौन सा अमल का प्रयूग किया जाता है यहाँ पे आपको बताना है की कार की बैटरी में कौन सा अमल का प्रयूग किया जाता है तो सलफ्यूरिक अमल का प्रयूग किया जाता है इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे बीवाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्रश्ण 48 नमबर, 48 नमबर प्रश्ण की विधुत चुम्बक किसका बना होता है, यहाँ पे आपको बताना है, की विधुत चुम्बक किसका बना होता है, तो जो यहाँ पे बीवाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्रश्ण 49 नमबर, 49 नमबर प्रश्ण की पीतरस कहां बनता है, यहाँ पे आपको बताना है, की पीतरस कहां बनता है, तो यकरित में बनता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे बीवा option बिल्कुल ही सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रशन पचास नमबर प्रशन कि जंग रोधी स्टील क्या है यहां पे आपको बताना हैं कि जंग रोधी स्टील ك्या है तो यह एक मिसर धातु है इसे आपको याद रखना है यहां पर डी वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ने 81 नंबर प्रश्ने की ए मिटर को विधुद परिपत में किस करम में जोड़ा जाता Clone यहाँ पे आपको बताना है कि एमिटर को विधुद परिपत में किस करम में जोड़ा जाता है तो स्रेंडी करम में जोड़ा जाता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रश्न बावन नमबर बिल्कुली सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रश्न तिरपन नमबर प्रश्न की अंगूर में कौन सा अमल पाया जाता है यहाँ पे आपको बताना है कि अंगूर में कौन सा अमल पाया जाता है तो अंगूर में टाटरी का अमल पाया जाता है इसे आपको याद र बताना है कि भरतपूर पक्षी अभ्यारण कहा इस्तित है तो ये राजस्थान में इस्तित है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण पचपन नंबर प्रश्ण है कि कौन सा रक्त समू सबसे रक्त ले सकता है यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा रक्त समू सबसे रक्त ले सकता है तो A B ले सकता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण चपन नंबर चपन नंबर प्रश्ण है क मनुस्य के दातों के सबसे उपरी परत क्या है यहाँ पे आपको बताना है कि मनुस्य के दातों की सबसे उपरी परत क्या है तो इनामिल है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे बीवाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण संतावन न अगला प्रस्णा अंठावन नंबर अन्ठावन नंबर और प्रस्णा इनंसे कौन ऑक्सिजन का वहाग है। इसमें से आपको बताना है कि कौन ऑक्सिजन का वहाख है तो जो हिमोगलोबिन होता है यह ओक्सिजन का वहाख होता है यहाँ पे C वाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण 69 नमबर प्रश्णे की धातूँ में धारा वहाख होते हैं य मुक्ति एलेक्प्रोन होते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण 60 नमबर प्रश्णे की विधुत में तार का रंग कैसा होता है यहाँ पे आपको बताना है कि विधुत में तार का रं 61 प्रश्न कि Bromine Adhatu की सौस्था में पाई जाती हैं यहाँ पे आपको बताना है कि Bromine Adhatu की सौस्था में पाई जाती है तो Draw August रहती है यहाँ पे भीवाला option बिलकुल ही सही हो जाये गा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 62 नमबर प्रश्ण है कि ओम के नियम में कौन अचर रासी है यहाँ पे आपको बताना है कि ओम के नियम में कौन अचर रासी है तो ताप अचर रासी है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे भीवाला ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएग आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 63 नंबर, 63 नंबर प्रश्ण की निमन में से कौन सा उपकरण बिधु धारा के उसमिय प्रभाव पे कारे करता है, इसमें से आपको बताना है कि वो कौन सा उपकरण है जो बिधु धारा के उसमिय प्रभाव पे कारे करता है, तो बिधु थीटर है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे ए वाला option बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण चौसट नंबर प्रश्ण की प्रात्मिक रंग कौन सा है इसमें से आपको बताना है की प्रात्मिक रंग कौन सा है तो लाल नीला और हरा यह तीनो प्रा कौसट की कौन सी विधी पाई जाती है यहाँ पे आपको बताना है की कौक में पोसट की कौन सी विधी पाई जाती है तो मृत जिवी पाई जाती है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे वी वाला option बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 66 नंबर 66 प्रशने की एक ग्राम सोना से लगभग कितना लंबातार खीचा जा सकता है यहाँ पे आपको बताना है की एक ग्राम सोना से लगभग कितना लंबातार खीचा जा सकता है तो दो किलोमेटर लंबातार खीचा जा सकता है यहाँ पे वीवाला ओप्सन बिल्कुली सही हो आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 66 नंबर, 66 नंबर प्रश्ण है कि ब्रिक का आकार कैसा होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि ब्रिक का आकार कैसा होता है, कि तो सेम के बीच के समान में होता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे एवाला ओप्शन बिल्कुली सह हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 68 नंबर 68 नंबर प्रश्ण है कि मानों का उद्भाव कहां से हुआ यहाँ पे आपको बताना है कि मानों का उद्भाव कहां से हुआ तो अफरीका से हुआ इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला ओप्सन विल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण उनहत्तर नंबर प्रश्ण कि न्यूट्रोन पर कौन सा आविस रहता है यहाँ पर आपको बताना है कि न्यूट्रोन पर कौन सा आविस रहता है तो जो न्यूट्रोन होता है इस पर कोई भी आविस नहीं होता है यह आविस ह होता है यहाँ पे डी वाला ओप्शन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण सत्तर नंबर प्रश्ण की अयस्क में उपस्तित सुधी को क्या कहते हैं यहाँ पे आपको बताना है कि अयस्क में उपस्तित सुधी को क्या कहते हैं तो गैंग कहते हैं यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं अगला प्रशन एकहत्तर नमबर, एकहत्तर नमबर प्रशन की प्राकृतिक संसाधन निम्न में से कौन है, इसमें से आपको बताना है की प्राकृतिक संसाधन कौन है, तो 1, जल और कुला यह सभी प्राकृ प्राकृतिक संसाधन है, तो यहाँ पे D वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं अगला प्रशन एकहत्तर नमबर, एकहत्तर नमबर प्रशन की किसी भी उदासिन विल्यन का प्येच मान कितना होता है, तो साथ होता है इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं अगला प्रशन 73 नमबर, 73 नमबर प्रशन की निमन में से कौन प्रबल अमल है, इसमें से आपको बताना है कि निमन में से कौन प्रबल अमल है, तो जो सलफ्यूरिक अमल होता है, यह प्रबल अमल होता है, यहाँ पे C व हमारे पेट में कौन सा अमलो उत्पन होता है तो हाइड्रो क्लोरिक अमलो उत्पन होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला आप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण पच्छत्तर नंबर प्रश्ण की जल की अस्थाई का ठो प्रश्ण की जल में क्या मिलाते हैं तो धोने का सोडा मिलाते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे भी वाला आप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण च्हेतर नंबर प्रश्ण की अमल का पी एच मान कितना होता है यहाँ पे आप अगला प्रशनिया सतहत्तर नमबर प्रशनिया में कोण एक अधातु है इसे आपको बताना है कि कोण एक अधातु है तो जो कार्बन होता है यह अधातु होता है, यहाँ पे A वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं अगला प्रशन 78 नमबर, 78 नमबर प्रशन की कौन विधुत का सुरोतम सुचालक है, यहाँ पे आपको बताना है की कौन विधुत का सुरोतम यानि सबसे अच्छा सुचालक है, तो A जी यानि चांदी है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं अगला प्रशन 89 नमबर, 89 नमबर प्रशन की धातु के oxide कैसे होते हैं, यहाँ पे आपको बताना है की धातु के oxide कैसे होते हैं, तो धात वो की oxide होते हैं, यह चारिय होते हैं, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं, अंतिम प्रशन 80 नमबर, 80 नमबर प्रशन की उर्जा का A.S.I. मातरक क्या होता है यहाँ पे आपको बताना है कि उर्जा का A.S.I. मातरक क्या होता है तो उर्जा का A.S.I. मातरक जूल होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा काफी महत्पुन 80 अप्जेक्टी प्रशन बता चुके हैं और इस 80 अप्जेक्टी प्रशन में से बहुत सारे प्रशन आपके फाइनल गोर्ड परिक्षा में हूब हूब आने वाला है तो इसमें से जो भी प्रशन आपका छूट गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा थेंक्यू फूर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए मन लगा के पढ़ाई किजिए टेक केर और बाए